रोका देंगले खबार के और 400 किलो मीटर की कावड यातरा पूरी कर वदायक राम कुमार टोपो सीतापूर पोहँचे जह भक्तों ने कावड यातरा का जगजग स्वागत किया गया विदायकर रामकुमार टोपो ने बताए कि बनारस्ग के अस्ती घाच से तीसरी बार जल लेकर पैदल कावड यात्रा की जा रही है 12 दिनों में उत्तर प्रदेश उसके सरकुजा के चुरकी धाम में जलाबिशेक किया 409 किलो मीटर के लंबे सफर के दौरान विदायक रामकुमार टोपो का स्वास भी खराब हो गया था बावजुद इसके भी विदायक ने यात्रा जारी रखे और सफर तैकर मन्जिल तक पहुँचे काफी गड़े हो चुगे थे जिसके कारण लोगों काफी दिक्कत हो रहा था मैं अभी सत्र में दिल्ली गया था वो समय कई फोन आये यहां रोड चलने लाएक स्थिती में नहीं है तो मैं कल ही दिल्ली से वापस आया हूँ और मैं सब्सक्रा लोगों का समस्या है तो उसको जा करके मैं देख रहा हूँ